आप देख रहे हैं इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजय आदो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों है बरी गबरारी है कानपूर में एक बर फिर बदमासों ने पुलिस को दिन दहाले चौनौती दी जिससे विभाग की काफी बदनामी हुई लेकिन समय रहते पुलिस ने सावित कर दिया कि वैकानूं से खिलवार करने वालों को नहीं बक्षेगी वैबार में एक दसमलो 46 करोड के बकाई के लेंदेन को लेकर साजहापूर के फैक्टरी मालिक के कारसवार चार गुर्गों ने बर्रा के वैपारी का आपहार अगल लिया जानगारी मिलते ही वैपारी की पत्नी ने बर्रा थाने में एफाई यार दर्च कराई बर्रा पुलिस ने सर्विलास सेल की मदब से लोकेशन ट्रैस कर तीन लोगों को साजहापूर स्टेट वैक्टरी से दबोचा और वैपारी को मुक्ष कराया बर्रातीन निवासी पवन कुमार तिवारी की बर्रा आठ में हाडवेर की दुकान है उन्होंने पताया कि साजहापूर की फैक्टरी से उनके यहाँ पीविसी पाइप आते हैं जिसका उन पर फैक्टरी का वर्ज 2018 से अब तक 1.46 करोर रुपए बकाया हो गया था जिसके ल परानों से बैठा कर ले जाने लगे मेरे को पता नहीं था जब दुकान से लेवर आई तो उसने बताया कि भाईया नहीं पहुंचे है और गारी ऐसे ऐसे कारगिल पर खड़ी है तो तब मेरे को पता हुआ क्योंकि मोबाइल इनका कभी सुच्वाप रहता नहीं है तो पता चला फिर जहां कारगिल वालों ने देखा था बठालते हुए उन लोगों ने बताया तो फुटिज निकल वाई उसमें बठालते हुए दिख रहा है और गारी भी दिख रही है तो तीन-चार गंटे वाजब इनका मोबाइल ओनुगा तब सिर्व मेरे को इत्ता बताया कि अनिल गुपता के साथ में हुआ का तो इनकी तब्यात खराब हो गई थी तो ब्यापार बीच में बंद हो गया को इनकी रिलेशन के अनिल गुपता हाट वेर का पाई पाता था उन से पहले मेरा हां तो दो बजे करीब हम यहां आए और हमने पूरी बात बताई पुलिस ने सब कॉपरेट किया मेरे को और अरोपी पगड़ गए अंदर है और हां मेरे पती आ गई है और पुलिस लाई है उनको रात में बार बजे गई थी यहां से पांच बजे शुबा लेके आई है इंडन वैम न्यूस से सवाद दाता गुराब सर्मा की खास रिपोर्ट